हेलो स्टूडेंट्स, हमने पिछली वीडियो में ascomycotina के जनरल कैरेक्टर्स, सामान्य लक्षणों के बारे में जाना। अब हम एंसवर्थ का जो क्लासिफिकेशन पढ़ रहे थे फंजाई के क्लासिफिकेशन के बारे में जो कि उन्होंने दिया था, उसमें हमने मेस्टिगोमाइकोटीना और जाइगोमाइकोटीना का वर्गीकरण आगे पूरा पढ़ लिया था। आज हम एंसवर्थ ने ascomycotina या एस्कोमाइकोटा को किस तरह से सब, इस सब डिवीज़न को विभाजित किया उसके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि एंसवर्थ जो हैं उन्होंने इसको जो है फिर से जो है क्लासेस के अंदर विभक्त किया। हेमी एस्कोमाइसिटीज पहली, दूसरी प्लेक्टोमाइसिटीज, थर्ड नंबर पे लबिलियोबेनियोमाइसिटीज, चौथे पर पायरिनोमाइसिटीज, फिर उसके बाद में डिस्कोमाइसिटीज और लास्ट में है लोक्यूलो एस्कोमाइसिटीज। तो ये छह क्लासेस जो हैं इसको सब डिवीज़न को एंसवर्थ ने सब विभाजित किया था। हेमी एस्कोमाइसिटीज, एस्को बीजाणुधानियाँ, एस्को बीजाणुधानियाँ मतलब क्या होते हैं, एस्कस का प्लूरल एसआई, अनावृत, इसमें किसी भी प्रकार की चारों तरफ भित्ति नहीं होती है, उसको हेमी एस्कोमाइसिटीज के अंदर रखते हैं। कवक सूत्र जो है पैराफाइसिस जो होते हैं वो अनुपस्थित होते हैं। फ्रूटिंग बॉडी एस्कोकार्प जो होती है वो नहीं पाए जाते हैं। सुकाय तंतुमय अथवा यीस्ट सदृश्य, इसके अंदर हेमी एस्कोमाइसिटीज के अंदर तंतु के समान भी हो सकते हैं और यूनिसेलुलर यीस्ट जो तुम्हारे सिलेबस के अंदर है वो भी किस में आता है, हेमी एस्कोमाइसिटीज। अब आप ये मत पूछ कहना कि यीस्ट का क्लासिफिकेशन कहाँ कैसे होगा, तो ये क्लास तक हम ईस्ट का क्लासिफिकेशन पढ़ चुके हैं। ascomycotina के अंदर आता है यीस्ट और इसकी जो क्लास है वो क्या है, हेमी एस्कोमाइसिटीज। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट संवर्ग जो है वो है प्लेक्टोमाइसिटीज। प्लेक्टोमाइसिटीज जो होता है इसके अंदर जो है क्लेस्टोथीशियम फ्रूटिंग बॉडी पाई जाती है। ये हम अभी पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो के अंदर। प्लेक्टोमाइसिटीज की जो फ्रूटिंग बॉडी है क्लेस्टोथीशियम क्या होती है, हमने पढ़ा था। क्लेस्टोथीशियम एक बोल के समान संरचना होती है जिसके अंदर किसी भी प्रकार की नेचुरल ओपनिंग नहीं पाई जाती, किसी भी प्रकार की नेचुरल ओपनिंग इसमें नहीं पाई जाती है। तो ये बॉल के समान जिनमें संरचना होती है उसको प्लेक्टोमाइसिटीज ascomycotina में रखा जा, जाता है। एस्कोस्पोर्स, एस्को बीजाणु पटहीन होते हैं, किसी भी तरह के पट नहीं पाए जाते हैं स्पोर्स के अंदर। तीसरा है लोबुलोबेनियोमाइसिटीज, कीटों तथा समुद्री लाल शैवालों के विशिष्ट बाह्य परजीवी के रूप में ये पाए जाते हैं। कैसे होते हैं ये? ये अन्य जीवों के ऊपर परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। बृहद मुग्धाकार एस्कोस्पोरेंजियम एस्कस कैसी होती हैं? इनकी मुग्धाकार होती हैं और एक समूह में पेरिथीशियम के समान संरचना में एस्कोकार्प में विकसित होती हैं। कुंचित होती हैं। बीजाणुधानियाँ एक कुंचित होती हैं, इनकी जो वाल होती है वो एक लेयर होती है। तो ये लेबिनोबेनियोमाइसिटीज क्योंकि ये जीवों के ऊपर पर कीटों के ऊपर या समुद्री लाल शैवालों के ऊपर विशिष्ट बाह्य परजीवी के रूप में पाए जाते हैं, इसलिए इसको अलग संवर्ग के अंदर लेबिलोबेनियोमाइसिटीज के अंदर हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट है पायरिनोमाइसिटीज। पायरिनोमाइसिटीज के अंदर भी जो है एस्कोकार्प जो होता है वो कैसा होता है? पेरिथीशियम। पेरिथीशियम हमने अभी पढ़ा था कि फ्लास्क के आकार की फ्रूटिंग बॉडी होती है पायरिनोमाइसिटीज, और इसके अंदर मुग्धाकार या बेलनाकार संरचनाएँ जो हैं एस्कस के रूप में पाई जाती हैं और इसके अंदर हाइमीनियम में व्यवस्थित होता है, सॉफ्ट टिश्यू होता है जिसको कि हाइमीनियम कहते हैं, इसके अंदर व्यवस्थित होती हैं ये एस्कोकार्प बनाती हैं संरचनाएँ। एस्कस और हाइमीनियम और फाइबर्स मिलकर जो है ये एस्कोकार्प का निर्माण करते हैं। तो ये हम आगे पढ़ेंगे जब हम इसके मेंबर्स पढ़ेंगे तो ये हाइमीनियम क्या है इसके बारे में डिटेल में। नेक्स्ट जो है वो डिस्कोमाइसिटीज। अभी हम केवल क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं तो ये फ्रूटिंग बॉडी के आधार पर ही मेन क्लासिफिकेशन है जिसको कि हमने पढ़ लिया फ्रूटिंग बॉडीज़ कैसी होती हैं, कितने प्रकार की होती हैं, उसी के आधार पर ये वर्गीकरण किया गया है। पायरिनोमाइसिटीज हमने पढ़ लिया क्यों कहते हैं इसको। उसके बाद में डिस्कोमाइसिटीज। डिस्कोमाइसिटीज जिसके अंदर डिस्क के आकार का एस्कोकार्प हो, तो इस डिस्क के आकार का नाम, एस्कोकार्प का नाम हमने एपोथीशियम दिया था और इसके अंदर भी मुग्धाकार, बेलनाकार, हाइमीनियम में व्यवस्थित जो होती हैं वो संरचनाएँ जो है एस्कस पाई जाती हैं और ये अत्यधिक मांसल होता है और इसमें जो नेचुरल ओपनिंग जो कि पायरिनोमाइसिटीज के अंदर ओस्टियोल पाई जाती है या एक ढक्कन के समान संरचनाएँ पाई जाती हैं कुछ फंजाई के अंदर, वो नहीं होती है। नेचुरल ओपनिंग ओपरक्यूलम के रूप में अनुपस्थित होती है। ओपरक्यूलम मतलब लिड जैसा या ढक्कन जैसी संरचना। नेक्स्ट जो है वो है लेक्यूलो एस्कोमाइसिटीज। लोक्यूलो एस्कोमाइसिटीज क्लास एस्को बीजाणु धानियों का निर्माण एस्कोकार्प में एस्कोजन कवक सूत्र उपस्थित। इसके अंदर क्या होता है? द्विकुंचित और एस्कोकार्प एक विशेष प्रकार की संरचना एस्कोस्ट्रोमा के रूप में पाई जाती है। एस्कोस्ट्रोमा जो होता है ये भी फ्लास्क के आकार का ही स्यूडोपेरिथीशियम जैसी स्ट्रक्चर होती है, ये इसके अंदर पाई जाती है एस्कोस्ट्रोमा के रूप में। और एस्को बीजाणु धानियाँ जो होती हैं द्विकुंचित होती हैं, ये इसका मुख्य लक्षण है। अब हम पढ़ते हैं कि ये एस्कस जो है ये बनता कैसे है, इसका डेवलपमेंट कैसे होता है। Development of the Ascus and ascospores, development of the ascus and ascospores कैसे होता है इनका डेवलपमेंट? तो सबसे इसमें प्रिमिटिव जाति जो है एस्कोमाइसिटीज में है ईस्ट, जो कि आपने पढ़ी होगी, आपको पढ़ा दी गई है। तो यह जो होता है इसमें कोशिका द्रव्य संलयन प्लाज्मोगैमी के द्वारा एक ही कोशिका जो है दूसरी कोशिका के पास आ जाती है, उसके बाद में इनमें प्लाज्मोगैमी होती है। ये नीचे आपको डायग्राम के अंदर दिखाई दे रहा है, दो कोशिकाएँ एक दूसरे से मिल रही हैं, पास आ गई हैं और फिर इनमें फ्यूज़न हो रहा है और ये जो है प्लाज्मोगैमी होती है। उसके बाद में दोनों के केंद्रक जो है प्लाज्मोगैमी के कारण एक कोशिका से दूसरी कोशिका में चले गए, उनमें कैरियोगैमी होती है और एक डिप्लोइड द्विगुणित कोशिका का निर्माण हो जाता है। इसको हम जायगोट कहते हैं। यही जायगोट सीधे एस्कस बनाता है। तो ये नीचे आप डायग्राम देख रहे हैं, दो कोशिकाएँ जो हैं वो एक दूसरे से मिल रही हैं, फिर उसके अंदर जो है एस्कस का निर्माण हो रहा है और फिर एस्कस के अंदर एस्कोस्पोर्स बनेंगे। एक कोशिका के अंदर बहुत सारे एस्कस आपको, एस्कोस्पोर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये पहले एस्को, ये दो कोशिकाएँ बन, इनमें बडिंग भी साथ में स्टार्ट हो जाती है, तो दो अलग होती हुई कोशिकाएँ भी दिखाई दे रही हैं। नीचे सबसे लास्ट में डी पर आप देखिए, डी के अंदर इसमें थैली जैसी संरचना आपको दिखाई दे रही है जिसको कि एस्कस कहते हैं। और ये दो बी डायग्राम आप देखिए जिसके अंदर की दो कोशिकाएँ का फ्यूज़न हो रहा है और दोनों कोशिकाएँ एक दूसरे से प्लाज्मोगैमी कर रही है और उसके बाद में दोनों के केंद्रक फ्यूज़ होके कैरियोगैमी करेंगे। तो ये डायरेक्ट है, इसके अंदर किसी भी प्रकार की विशेष संरचनाएँ नहीं बन रही हैं और किसी भी प्रकार का विशेष फ्रूटिंग बॉडी जैसा स्ट्रक्चर नहीं बन रहा है, एस्कोकार्प नहीं बन रहा है और ये सीधे ही आवरण से ढक जाती हैं इसके अंदर एस्कोस्पोर्स और ये fruiting body S simple fruiting, naked fruiting body कहलाती है क्योंकि इसके ऊपर कोई भी एस्कोकार्प जैसी संरचना इसमें नहीं बन रही है। नेक्स्ट है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट में कोशिका द्रव्य संलयन एवं केंद्रक संलयन के बीच में एक अंतराल होता है। जैसा कि पहले बताया था, एकदम से ऐसा नहीं होता है कि साइटोप्लाज्म का फ्यूज़न हुआ और न्यूक्लियस का भी फ्यूज़न हो गया। केंद्रक संलयन और कोशिका द्रव्य के संलयन के मध्य में थोड़ा सा अंतराल होता है। इसमें मादा एस्कोगोनियम, मादा के फीमेल सेक्स ऑर्गन्स को इसमें क्या कहते हैं, एस्कोगोनियम। आप डायग्राम देखिए, ए ए डायग्राम देखिए, इसमें आपको एक ग्लोबोज गोल संरचना, फूली हुई संरचना दिखाई दे रही है। इसको एस्कोगोनियम कहते हैं, जो कि मादा का सेक्स ऑर्गन होता है। इसी तरह से मेल सेक्स ऑर्गन, इसी के बगल में आपको थोड़ा सा प्रेस्ड थोड़ा सा कम फूला हुआ स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, जिसको कि मेल सेक्स ऑर्गन्स एंथेरिडियम कहते हैं। लिखा हुआ भी है नीचे की ओर एंथेरिडियम और ऊपर एस्कोगोनियम। ए डायग्राम को आप देखिए। अब ये इसके अंदर जो सेक्स ऑर्गन्स बनते हैं उनको एस्कोगोनियम और एंथेरिडियम कहते हैं। तो मेल सेक्स ऑर्गन्स एंथेरिडियम और फीमेल सेक्स ऑर्गन एस्कोमाइसिटीज के अंदर क्या कहलाते हैं? एस्कोगोनियम। ठीक हो गया। अब इसके बाद में दोनों ही बहुकेंद्रकीय हैं, आप देख रहे हो एस्कोगोनियम में भी बहुत सारे केंद्रक हैं और एंथेरिडियम में भी बहुत सारे केंद्रक हैं। अब वो एक जो है आ, उंगली के समान प्रवर्ध जो है उससे एक दूसरे से संपर्क बनाते हैं। आप देख रहे हैं ए डायग्राम में इसको ट्राइकोगाइन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? ट्राइकोगाइन कहते हैं। तो इस ट्राइकोगाइन में से होकर मेल केंद्रक फीमेल एस्कोगोनियम के अंदर प्रवेश करते हैं। आप भी डायग्राम को देखो जिसमें कि मेल के और फीमेल के डबल डबल सेट आपको दिखाई दे रहे हैं केंद्रकों के, एक तो ब्लैक कलर का और एक वाइट, एक ब्लैक एक वाइट, इस तरह से बहुत सारे पेयर्स आपको केंद्रकों के दिखाई दे रहे हैं एस्कोगोनियम के अंदर। जब ये केंद्रक मेल केंद्रक फीमेल के अंदर स्थानांतरित हो जाएँगे, उसके बाद में ये ट्राइकोगाइन और एंथेरिडियम आपको जो है बी डायग्राम में गायब होती हुई, डिसअपियर होती हुई दिखाई दे रही है, ये यहाँ से गायब हो जाता है। एस तो डेवलपमेंट जो होता है एस्कोगोनियम ही एस्कस के निर्माण में फिर आगे भाग लेती है। तो प्लाज्मोगेमी हो गया जिसके द्वारा इसका साइटोप्लाज्म और इसके न्यूक्लियस भी इसके अंदर पहुँच गए। फिर उसके बाद में दो दो के पेयर के अंदर कुछ समय के लिए इसमें पड़े रहते हैं, इसमें एकदम से न्यूक्लियर फ्यूज़न नहीं होता है। तो एस्को जो है फिर इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे पेयर्स बन गए। फिर आप देखो बी डायग्राम में ही बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस, उंगली के आकार के प्रवर्ध आपको निकलते हुए इसमें दिखाई दे रहे हैं। इन प्रवर्धों को डायग्राम में ऊपर लेबलिंग की है, एस्कोजीनस हाइफी कहते हैं। एस्कोजीनस हाइफा के अंदर फिर ये जो है आपको संरचनाएँ उंगली के समान प्रवर्ध पेपिला जैसे उभार दिखाई दे रहे हैं। इन पेपिला के बढ़ने से ही एस्कोजीनस हाइफी डेवलप होती है। फिर ये क्या बनाएँगे, एस्कोजीनस हाइफी बनाएँगे। ये उंगली समान प्रवर्ध क्या बनाते हैं बाद में, एस्कोजीनस हाइफी, एस्कोजन का कवर सूत्र बनाते हैं। विकासशील एस्कोजन कवक सूत्रों से एस्कोधानी के अंदर उपस्थित केंद्रक एक दूसरे पर कर एक एक कर प्रविष्ट हो जाते हैं। तो ये केंद्रक अब किस में जाते हैं, ये जो उंगली समान प्रवर्ध हैं उसके अंदर जाना शुरू कर देते हैं। एस्कोजन कवक सूत्र।
ठीक है ना, एस्कोजिनस हाइफी बनाने के लिए जो है ये इसके अंदर प्रवर्धों में चले गए। फिर केंद्रक के एक साथ समसूत्र, अब ये जो एस्कोजन कवक सूत्र तथा एस्कोगोनियम के केंद्रक जो होते हैं, अब एक दूसरे के साथ में जो है डाइकैरियोटिक अवस्था के अंदर आपको इसके अंदर दिखाई देते हैं। फिर ये जो है समसूत्री विभाजन होता है इनमें, और इस प्रकार विकसित बहुकेंद्रकीय एस्कोजन कवक सूत्र में शीघ्र ही पटों का निर्माण होता है। अब ये जो है यहाँ पे आपको इसके अंदर जो है बहुत सारे केंद्रक आपको उंगली समान प्रवर्ध में दो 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 के पेयर में दिखाई देने लगेंगे। जब ये बहुत सारे बन जाते हैं तो इसमें सेप्टा बनना शुरू हो जाता है, प्रवर्ध बनने शुरू हो जाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद में पटों तथा शीर्षस्थ तथा अधिकांश कोशिकाएँ द्विकेंद्रकी बन जाती हैं। ये शीर्षस्थ कोशिका आपको दिखाई दे रही है, टिप सेल जिस पे लिखा हुआ ई डायग्राम आप देखिए। फिर ये क्या होता है, अग्रभाग से मुड़ जाती है। शीर्षस्थ कोशिका जहाँ होती है वहाँ से अग्रभाग की ओर से ये मुड़ जाती है। इस मुड़ी हुई कोशिका को क्रोइजर कहते हैं। क्या कहते हैं इस मुड़ी हुई कोशिका को? क्रोइजर कहते हैं। लिखा हुआ है सी डायग्राम के अंदर। अब इसमें क्या होता है कि टिप वाली सेल और बाकी सेल सारी जो है उनके अंदर जो कोश केंद्रक होता है वो फ्यूज़न हो जाता है, द्विकेंद्रकी हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन ये जो टिप सेल के पीछे वाली सेल है, अंत्योदय सेल कहते हैं, पिन्युल्टीमेट सेल कहते हैं, इसके अंदर ऐसा नहीं होता है। ये डाइकैरियोटिक अवस्था में ही रहती है। ये किसमें रहती है? डाइकैरियोटिक अवस्था ही इसमें पाई जाती है। देख रहे हैं आप चित्र के अंदर। अब हम चलते हैं और आगे। तो एस्कोघानिया, एस्को धानी के वृंत में कई स्टीराइल हाइफा विकसित होते हैं जो कि अंत में एक स्यूडोपैरेन्काइमेटस खोखली एस्कोकार्प बनाते हैं। अब क्या होता है कि ये जो डेवलप स्ट्रक्चर हो रहा है उसके एस्कोगोनियम के जो वृंत है जहाँ से ये एस्को का एस्कोगोनियम से लगा हुआ है, एस्कोगोनियम जहाँ से जो है अपने फिलामेंट से लगा हुआ है, वहाँ से बहुत सारे यहाँ जो है स्टीराइल फाइबर्स जो है बनना शुरू हो जाते हैं और फिर ये एस्कोकार्प का निर्माण करते हैं जो कि दिखने में स्यूडोपैरेन्काइमा आभासी मृदु ऊतक के समान होते हैं। ये बंधु फ्रूटिंग बॉडी को चारों ओर से एक मोटी पेरिडर्म का निर्माण करते हैं और पैराफाइसिस भी बनाते हैं। हमने पढ़ा था कि पैराफाइसिस क्या होता है, स्टेराइल सेल्स होती हैं जो एस्कस को एक दूसरे से अलग करती हैं। अब क्या होता है, एस्कोजिनस हाइफी जो है उसके शीर्ष पर एस्कस बनते हैं। प्रत्येक एस्कोजन तंतु की शीर्षस्थ कोशिका में दो केंद्रक होते हैं।
पेन्यूल्टीमेट सेल में दो केंद्रक होते हैं। यह कोशिका मुड़कर एक हुक के समान संरचना बना देती है, पढ़ा अपन ने, क्रोइजर कहते हैं इसको। फिर दोनों केंद्रक एक साथ विभाजित होते हैं और दोनों केंद्रक जब एक साथ विभाजित होंगे क्रोइजर के अंदर, तो एक तो जो है वो टिप में चला जाएगा उनमें से और एक एक जो है वो नीचे चला जाएगा। तो फिर क्या होगा कि ये जो बीच वाला टिप वाली सेल है उसमें भी एक केंद्रक और जो उसके नीचे वाली सेल है उसमें भी एक केंद्रक आपको दिखाई देगा और ये जो उसके पीछे वाली सेल है उसमें आपको दो केंद्रक डाइकैरियोटिक अवस्था के अंदर दिखाई देंगे। ये कैसे बने, इसको हमने पहले भी पढ़ा था कि टिप सेल में और उसके पीछे वाली सेल में डिफरेंस होता है और टिप सेल में एक केंद्रक और उसके पीछे वाले पेन्यूल्टीमेट सेल में दो केंद्रक होते हैं। तो ये दो केंद्रक कैसे और टिप सेल में एक एक केंद्रक कैसे होता है, इसका निर्माण अभी हमने पढ़ा। तो टर्मिनल सेल के पीछे वाली सेल पेन्यूल्टीमेट सेल कहलाती है और उसके नीचे वाली सेल बेसल सेल कहलाती है। क्या कहलाती है? Basal cell. डायग्राम आप देख रहे हैं, ई डायग्राम को आप देखो, इसमें आपको तीन कोशिकाएँ दिखाई देंगी, टिप सेल, बेसल सेल और डी डायग्राम के अंदर आपको एक पेन्यूल्टीमेट सेल लिखी हुई दिखाई दे रही है, उसके नीचे डी डायग्राम के नीचे और ई डायग्राम के ऊपर। तो ये बीच वाली सेल पेन्यूल्टीमेट सेल कहलाती है। इसके पश्चात क्या होता है कि पेन्यूल्टीमेट सेल जिसमें दो केंद्रक होते हैं, ये एक दूसरे के पास आ जाते हैं। क्या करते हैं, ये एक दूसरे के पास आ जाते हैं और फिर इनमें कैरियोगैमी, न्यूक्लियस का फ्यूज़न होता है और सिनकैरियोन एक द्विगुणित द्विगुणित डिप्लॉइड केंद्रक का निर्माण इसमें हो जाता है। इस तरह से ये डाइकैरियोटिक अवस्था में प्रवेश करता है और जब ये डाइकैरियोटिक अवस्था जो है बनती है और इसको जो है एस्कस मदर सेल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? एस्कस मदर सेल कहते हैं। और ये एस्कस मदर सेल जो कि डाइकैरियोटिक कोशिका बन गई, उसमें अर्धसूत्री विभाजन मियोसिस होगा और यह जो है मियोसिस के बाद माइटोसिस करेगी, अर्धसूत्री के बाद समसूत्री विभाजन करेगा न्यूक्लियस इसका, और इसमें प्रत्येक एस्कस में आठ स्पोर्स एस्कोस्पोर्स बन जाएँगे। तो इस तरह से ये जो है इसके अंदर आठ एस्कोस्पोर्स जो हैं इसमें बनते हैं और ये इस तरह से ये अपना जीवन चक्र पूरा करती है। और ये एस्कोस्पोर्स एस्कस में से जब बाहर निकलते हैं तो ये जर्मिनेट होकर नए फिलामेंट का, नए माइसीलियम का, नए होस्ट के ऊपर निर्माण करते हैं। एस्कोस्पोर्स अगुणित होते हैं। तो प्रथम केंद्रक विभाजन अर्धसूत्री तथा दूसरा समसूत्री अभी बताया उसके अंदर होता है। तो इस तरह से इसमें तीसरा विभाजन फिर अर्धसूत्री होता है और उसके बाद का समसूत्री विभाजन ना हो सकने के कारण यह अर्धसूत्री विभाजन अधूरा रहता है। इसी कारण इसे ब्रैकीमियोसिस कहते हैं, ये आपकी बुक के अंदर लिखा हुआ है। तो क्या होता है, कई बार एस्कोस्पोर्स अगुणित होते हैं, प्रथम केंद्रक विभाजन अर्धसूत्री और दूसरा विभाजन समसूत्री होता है, ठीक है। तीसरा विभाजन फिर अर्धसूत्री होता है, पर इसके बाद का समसूत्री विभाजन ना होने के कारण यह अर्धसूत्री विभाजन अधूरा ही रह जाता है। कई बार ऐसा होता है कि तीसरा अर्धसूत्री विभाजन भी होता है और उसके बाद का समसूत्री विभाजन नहीं हो पाने के कारण यह विभाजन अधूरा ही रह जाता है। इसे ब्रैकीमियोसिस कहा जाता है। आधुनिक खोजों ने इस विचारधारा को पूर्णतः अमान्य सिद्ध किया है, क्योंकि ऐसा हमने कहीं नहीं पढ़ा कि अर्धसूत्री विभाजन जहाँ होता है वहाँ पे तीसरा विभाजन भी होता है। तो पहले यह माना जाता था कि एक तीसरा अर्धसूत्री विभाजन भी होता है इनके अंदर, लेकिन इसमें नेक्स्ट मियोसिस के बाद में माइटोसिस नहीं होता है, अधूरा मियोसिस होता है, जिसको कि ब्रैकी मियोसिस कहते हैं। कई बार आपके क्वेश्चन आ जाता है एक लाइन में कि what is brachymeiosis, brachymeiosis क्या होता है समझाइए। तो ये ब्रैकीमियोसिस जो होता है ये आज की तारीख में इसका कोई महत्व नहीं है। इसके बाद में हम देखते हैं कि जो इसके एसआई है, एसआई मतलब एस्कस एंड एस्कोस्पोर्स, तो इसके जो एसआई होते हैं, एस्कस होते हैं, वो दीर्घवृत्ताकार, अंडाकार, गोलाकार, मुग्धाकार, यूनिट्यूनिकेट, बाइट्यूनिकेट, एक भित्तीय, द्विभित्तीय, ओपरक्यूलेट, टोपीनुमा आउट ओपरक्यूलम द्वारा अथवा बिना ओपरक्यूलम के और ओस्टियोल के द्वारा खुलने वाले कई प्रकार के हो सकते हैं, जिनके बारे में हमने कई बार अब पढ़ लिया। तो ये आज के लिए इतना बहुत है। अब हम नेक्स्ट क्लास में ascomycotina के क्वेश्चन आंसर्स के बारे में पढ़ेंगे।